जब लगे आपकों किदरी दरता बहुत ज़ादा है किराया तक नहीं है मैं कैसे जाऊंदार और शमी ने दोनों मिलकर भगवन शिव की अराधनकरी और देवदी दे महादेव ने बर दे दिया सुनो शमी और सुनो मंदार यदि कोई भूल से भी आपकी पत्ति आपका पुष्प मुझे समर्पित कर देगा उसे हजारो अश्मे ग्यग्य के इस नान का जो पुन होता है वो एक छण में प्राप्त हो हजारो अश्मे ग्यग्य का फुन है हजारो अश्मे ग्यग्य का फुन है हजारो अश्मे ग्यग्य का फुन है एक साथ शमी की पत्ति देखिए आप लोग ने जमके तो बोले ज़रा है देखिए मंदार पुष्प भी देखा हुआ है अब शमी की जो पत्ति होती है उस शमी शमी की पत्ति को भगवान देव जीदे महादेव पर चड़ाने का शमी की पत्ति जो होती है उस शमी की पत्ति को चड़ाने का एक नियम भी होता तो रसावधानी से सुनना इस नियम को जो आपके जीवन को सार्चक बना सकता शमी की पत्ति को चड़ाने का एक नियम बड़ा जब सारा शंगार मेरे देवदीद्य महादेव का हो जाए बहुत ध्यान से सुनना ये प्रसंग आया नहीं पहले, आज अगर कुबरिश्वर भाबा की पावन भरा पर ये प्रसंग निकला है तो उसको ध्यान से सुनना है, बाउस्ति पत्ति शमी की जो पत्ति होती है, उस श जब लगें आपको की दरीधता बहुत है, यह किराया तक नहीं है, मैं कैसे जाओंगा, कैसे उस महार्यों के धर्शन पन, कैसे उसकी चोखढ़ पर जाओंगा, कैसे उसको नमन करूंगा, जलादारीगों जल निकल कर जाने था, इस्थान गनेश, कार्पिके, अशुक सुन्दरी, जलाधारी मतलब माता पारवती जी का हस्त कमल, शिवलिंग, शिवका सुरू उपर, जो जलाधारी लगी है उसमें से एक एक बून जो पानी नीचे गिर रहा है, जो पानी नीचे गिर रहा है, शिवजी की बेटियां, जया, बिशहर शौलिव का शामली बारी दवोतलिगृ श्वड the अब जब देवदीद्यो महादेव को समी का पत्त चड़ाया जाता है Egypt n Women संपूर्ण जलाधारी को हाथ से साफ कर दिया हो शिविलिंग पर जल चड़ा दिया हो शिविलिंग का पूरा शंगार आपने कर दिया हो संपूर्ण शंगार मेरे दिवदी दे महादेव का हो गया संपूर्ण शंगार बाबा कुचंदन का लेपन अभीर, गुलाल, अक्षत, बेलपत्र, धतूरा, जो भी तुम्हें चड़ाना है, सब कुछ तुमने चड़ा दिया सारा संगार मेरे देवदीदे महादेव का हो गया, तब शमी की पत्ती को मा जगजन्नी की जो जलाधारी है उस पर मात्र इसपर्ष कराकर शिव के शिविलिंग पर आखरी में समर्पित कर देना चाहिए, जिससे हमारी मन की जो कामना है, वह मा जगजन्नी देवदीदेव महादेव से उनके कानों में श्रवन करा शमी पत्र का एक बात और इसिमरण में रहे शमी पत्र की बहुत इन रहे, एक बात और अपने इसमरण में दीजिए, जिसे हमारी जब बहुत जादा मात्रा में घरिदरता होती है, बहुत ज़्यादा मात्र में बहुत कश्ट में जीवन, जैसे एक बहन ने अपने पत्र में लिखा है कि मैंหरियाना साइट से आई हूँ उन्हों पत्र में लिखा है, मेरे को मेरे टिकिट करवाने का भी मेरे पास पाइसा नहीं था, गिरे कवे flower बेटी युझ लिखा है, तो उनका टिकेट कैंसिल हुआ तो मुझे यहां कर दे जाए नहीं हाँ जब आपको लगता है कि इतनी दरीद्रता जीवन में है इतना उरेशा नहीं है मनुश्य के जीवन में बखूत सुख दुख तो चलता रहता है आप शक्से निवेदन करना चाहूंगा आकम मने की मिए कुपरिष्वर धाम आए kнения के शिंटा मन गणेशोर्श्री हनमान खाटक का खेडापथी सरकार का मन कामिश्वर का दर्शन करना बहुत तरीद्रता का जीवान है बहुत दुखी जीवान है तब बेलपत्र शमीपत्र का प्रयोग जरूर करके देखना प्रेक्टिकल करने में कुछ नहीं जाता है एक महराज प्रवचन दे रहे थे और प्रवचन में देते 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 किसी ने महराजी प्रवचन दे रहे थे कि मदरा का पान नहीं करना चाहिए नहीं पीना चाहिए गलते नाली में पढ़ा होता है वैसन में पढ़ा होता है ऐसा पान ना करो एक महराज का पेचेन वाला ख महारत जी ने का भईया देख में भी प्रवचन दे रहा हूं मेरा भाई भी प्रवचन दे रहा है में मुझ से समझा रहा हूं कि पीकर लोग नाली में गिरते हैं गटर में गिरते हैं मेरा भाई प्रेक्टिकल करके दिखा रहा है कि मत पी यार प्रिक्टिकल वाली बात है, शमी पत्र, बेल पत्र का, एक बार जीमन में प्रिक्टिकल करते खर कर लेए, जैसे आपको कहा कि आपका विश्वास अगर पक्का है, वरोसा अगर धड़ी है, और शंकर के परती अगर आपका विश्वास पक्का है, आप साथ दीन या रुके हुए हो यहां से अपने घर जाओगे निशीत है वो रुद्राक्ष कहीं से भी आए कैसे भी आए तुमारे पास पहुंचे वुद्जाए रिजित है और यह कहीं से कैसे किस रूप में आए कहा से आए क्या करें वो उसके उपर है देगा विश्वास लेकर आयो रोसा अगरता उस बचे ने बोट परिच्छा दि परिच्छा दे कर उसने नोक्री का लगाया नोक्री का लगाया बिद्धुत भी भाग में लगा मेरे महादें को होगा नी समझाई होगी तो रैलबे में लगा विश्वास ब़ोसा दड़ी करना चाहिए दो चीजे हमारी शिव महापुरान की कताकती है एक अपना कर्म करना मत भूलो मेहनत करना मत भूलो और दूसरा महादेव पर विश्वास करना मत भूलो ये शिव महापुरान की कर्म करना मत भूलो मेहनत करो, दिल से करो